इंडियन प्रीमियर लीग यानि IPL 2022 सीजन में केल राहूल की कप्तानी वाली टीम लगनो सूपर जोइन्स यानि LSG ने शुकरवार को एक रुमांचक मुकाबले में जीत हासिल की लगनो टीम ने पंजाब किंग्स को 20 रनों से करारी शिकस्त दी मैज के हीरो स्पिन और रांडर कुनाल पंडिया रहे जिन्होंने 11 रन दे कर दो एहम विकेट निकाले इन सब की बीच कैमरे में एक ऐसा फैन भी कैद हुआ जो पोस्टर लिए बैठा हुआ था उस पर लिखा था कि वह केल रहुल और आथिया शिटी की शादी काẵरी का इनतजार कर रहा है इस पोस्टर के जरीए उस फैन ने पूछा कि हम 22 में किस के होने का इनतजार कर रही है यह ξादी होगी ना इस क्रिकेट फैन ने अपने पोस्टर में केल राहूल के साथ आतिया शेटी की कई स्टालिस फोटो भी लगाई हुए थे दरसल हाल ही में एक रिपोर्ट सामने आई थी जिसमें कहा गया था कि सुनिल शेटी की बेटी आथिया शेटी और केल राहूल जल्द ही एक दूसरे संग शादी रचा कर अपने प्यार की एक नई दास्ता लिखने के लिए बिल्कुल तयार हैं यह शादी अगले सर्दी के करना शुरू कर दिया तब दोनों के रिलेशन्शिप में होने की कयास लगाए जा रहे थे आतिया शेती के भाई अहांट शेती की फिल्म तडब के स्क्रीनिंग में आथिया और राहूल ने एक कपल की तरह एंट्री लेकर अपने रिलेशन्शिप में होने की खबर को कन्फरम कर दिया था अब मेडिया रिपोर्ट्स आ रही है कि दोने की शादियों की तैयारिया भी शुरू हो गई है केल राहूल ने 18 अप्रेल को अपना बर्थरे सेलिबरेट किया तब आथिया ने एक फोटो शेर करते हुए लिखा तुमारे साथ कहीं भी हैबी बर्थरे इस पर केल राहूल ने आथिया को रिस्पॉंड करते हुए लिखा था लव यू एक रिपोर्ट की माने तो आथिया और राहूल ने रहने के लिए मुंबी में बांदरा के काटर रोड के एक अपार्टमेंट में 4BH के फ्लेट किराय पर लिया है यह एक आलिसान सी फेशिंग 4BH के अपार्टमेंट है यह अपार्टमेंट बिल्डिंग की आठवी मंजिल पर है इसका किराया 10 लाक रुपे है